ड्राल में और स्टूद्स आइम अर्फ लेक्टर नहें संद्सक्राइब करेंगे निए स्टूननकिट्जर के इसे वारे स्टूदे कारए रीक्टर में धिसक्ष करें रेक्ट किया था तर्क्ष इंटिक्ष क्या होता है।он इंटेग्र वेल्यूट फंक्शन क्या होता है तो रेल वेल्यूट फंक्शन की अगर मैं डेफिनेशन यहां पर लिख हूँ अफंक्शन इस कार्ड रेल वेल्यूट इस इस कोड़ मैं इस कि मीनस के जो कोड मैं हो आपके पास क्या होने चाहिए सेट कूरिया नम्बर्स क्या हुब एसक फंक्शन होगा अगर उस फंक्शन की जो कौड़ मैं है वह आपको क्या दे सैट अफ रियल नंबर्स हो उसकी मीनस के जो को डुमैन हो आपके पास क्या होनी चाहिए सेट आप रियल नंबर जोनी चाहिए and it is also called and it is called integral value function integer when you would if it's domain is the if it's code domain is the set of integers what is the real value function and what is integer integer value function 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 अगर उस function की जो कोड डुमैन होगी आपके पास वो पूरी की पूरी सेट आप के आप दे आपको रियल नंबर जे और आपके पास वो function integral value इंटीजर वैल्यूट function का अगर उसकी जो कोड मेहन हो आपके पास किस तरागी हो इतनी सेट आप इंटीजर वो इसको इनदर वर्वास हम समचु żadूं ऑ हूँ कह सेक्ते है Five तो रै Religूट कि लेट वैलिअ आपके पूरो पूरो when your function with the same domain can be added as well as multiplied. तो जी स्टूनेंट्स यहां मारे पास रेल वेल्यूट फंक्शन और इंटीजर वेल्यूट फंक्शन में डिफरेंस है. जो अगर जो जो लोडल एंटीजर वेल्यूट फंक्शन और इसमें अगर आपके पास करेंटा्यट्स और आप जाते हैं। या आप युझा रियल्यूट फंक्शन जिनकी डुमैन्न क्या हो को सेम उनपाफ में एड भी किया जा सकते हैं और उनपाफ में पास क्या होते हैं उनको देख लेते हैं साम आफ दी फंक्शन साम अप्टी फंक्शन में हम क्या देखते हैं हमारे पास नेट F1 from set A to set of real numbers and F2 from set A to set of real numbers with the two functions हमारे पास कोई भी ये दो functions है then हम ये कह सकते है then F1 plus F2 from A to R is called sum of the functions इनको हम क्या बोलेंगे sum of the functions इसको हम मैथेमेटिकल हम लिका लिखें कि F1 plus F2 into X it means this is equal to F1 of X plus F2 of X for all X belong to the set of real numbers तो यह अगर दो functions आपके पास आजया तो आपने उनको Sum Up कैसे करना है तो आपके पास Real Value Function है कोई set A है वो किसमे जा रहे आपके पास उसकी Code domain क्या है? SetUp Real Humbers, तो उनको आपस में Sum Up भी किया जा सकता है इसी तरह जैसे हमने Sum Functions देखा है तो उनको यह देखना है कि अगर दो functions को आपने multiply करना हो तो वो हम कैसे करेंगे ठीक है तो इससे पहले मैं आपको इसकी एक example करवा देता हूँ पर example इसके बाद हमारे पास कोई भी दो function है ना f1 of x is equal to x square and f2 of x is equal to x minus x square हमने क्या करना है इन दो functions को अगर sum up करना है जो हम कैसे करेंगे तो इसको हम यह निक सकते हैं f1 plus f2 into x equal to f1 of x plus f2 of x तो f1 आपके पास क्या दिया रहा है x square plus f2 of x दिया रहा है x minus x square x square से x square cancel हो गया तो आपके पास answer क्या आगया x आ गया तो अगर आपने note किया हो तो हमने x किस्वे से लिया हुआ था setup real number में से अभी यहां में मैंने definition में बात की थी कि अगर आप two real value function को आपस में sum up करते हैं तो आपको answer भी उनमें क्या मिलेगा एक real value function ही मिलेगा तो आपके पास यह आपके पास एक function था और यह दूसरा function of the function product of the function कि हम क्या कहते हैं इसमें भी लेट आपके पास दो functions है f1 from a to set of real numbers and f2 from set a to the set of real numbers तो हम क्या करते हैं यहां पर सारी बाद नहीं लिगता चले मैं यहां पर अगर कह दूँ भी तू functions then f1 dot f2 from a to the set of real numbers is called the product of the functions इसको mathematically किस तरह लिखेंगे इसको हम यूँ लिख सकते हैं f1 dot f2 into x is equal to it means f1 dot x dot f2 dot x तो यह आपके पास चाओ कर रहे हैं और all x belong to the set of real numbers तो अगर दो functions आपके पास given हैं आप क्या करते हैं उन दो functions का product ले तो अगें आपके पास वो क्या आपके आपके पास एक्स मॉन्टिप्लाइगा ऐफ2 आपके पास आपके आपके पास दो रियावाई वे उडिव पर इसके product में आपके पास answer में क्या आजाएगा इस पाह यून एकसितने f1.f2 into x is equal to f1 into x.f2 into x तो f1 of x आपके पास क्या दिया है, x square, f2 of x आपके पास given x minus x square, तो this will become x cube, minus x square x square से multiply होके क्या हो जाएगा, export, again आपके पास एक real value क्या आगिया है, functions आगिया, तो यहाँ के पास दो real value functions का क्या था, product था, next हम function की type को discuss करते हैं, उससे, उसमें देखें, आपको उमीद है, यह समझ आगया होगा, next हमारे पास है, function की type है, यह one one, into function, onto function, by objective function, यह क्या होते हैं, उनको हम discuss कर लेते हैं, one to one function, one to one function क्या होते हैं, function x is said to be, said to be, one to one, आगे पास वो function one one, और या इसको, in other words, हम बहुते हैं, injective function, और injective, if and, only if, f of a is equal to f of b, which implies, it means, के a is equal to, क्या हो, b हो, तो इस function को हम क्या बोलेंगे, one to one function बोलेंगे, इसको, in other words, मैं यह भी दिख सकता हूँ, दूसरी definition आप इसको यूँ लिख दें, कि different elements have, have different, images, तो यह आप पास क्या कहलाता है, one to one function कहलाता है, a function f is set to be one to one, our injective function, if and, only if, f of a is equal to f of b, which implies, a equal to b, in other words, हम इस चीज़ को, यह mathematical लिखावा, इसको हम यूँ भी कह सकते हैं, कि different elements have different images, आपके पास दो set हैं, मैं इसके अगर example दूँ, यह मेरे पास एक set a है, यह मेरे पास एक set क्या है, b है, mapping है इनके between f from a to b, set a में elements पढ़े हैं, one, two, three, इसमें elements पढ़े हैं, a, b and c, one, two and three, अगर इनमें आप note करें, तो a के हर element का b में different image है, one का image a है, sorry, one का image b है, two का image a है, three का image c है, तो इसमें यह वाली condition satisfy कर ला है, कि different elements है, different images, तो इसको हम क्या बोलते है, one to one function, या इनको इसको in other words injective function, या one to one function भी कहते हैं, तो इसके अगर मैं example दूँ, यह आपके पास one to one function है, एक और example अगर मैं दूँ, यह set a है, यह मेरे पास set b है, इसमें elements है, one, two, three, a, b, c, and d, तो इसका मतलब यह हो गया, इसको पिर आप यूँ भी लख सकते हैं, इसमें अगर आपके पास four पढ़ावाया यूँ, अगर मैं इसकी बात करू, सबसे पहले तो इसको आपने यह देखना हुआ, कि क्या यह function है, आपके पास function में हमने क्या पढ़ावा था, कि अगर आपके पास कोई भी mapping है, set f from set a to set b, तो set a का हर element का set b में unique image होना चाहिए, तो हर element का image भी बन रहे हैं, और अगर आप दोट करें, तो हर element का unique b में बन रहे हैं, अब इसको यह देखना है, कि क्या यह one to one function है, one to one function कि क्या हमने पढ़ा, कि different elements save different images, set a के हर element का set b में different image होना चाहिए, इसमें अगर आप note करें, तो set a का हर element set b में different image नहीं बना रहा, three का भी d image बन रहा है, four का भी d बन रहा है, तो यह different elements save different images की condition को satisfy नहीं कर रहा, यह function तो है, is function but not one to one function है, रेकर one to one function नहीं है, ठीक है अभी आपको यह clear हो गया होगा, next time discuss कर लेखते हैं, इसमें one to one function के बाद on to function क्या होता है हमारे पास, on to function की आप मैं definition रिखता हूँ, a function, a from a to b is called on to, in other words इसको आप यह भी कह सकते हैं, or a subjective function, subjective if and only if, for every element b belong to b, there is an element a belong to a with f of a is equal to b, इसका क्या मतलब है, on to function की definition मैंने आपके आपके बाद सामने लिखी वी है, कोई function आपके पास a to b मैं कोई mapping बना रहा है, वो on to come होगा, b के हर element के लिए, आप देखें, उसने इस set b में से एक element उठा लिए, b, अब वो कहना कहा जाता है, आपके बी के हर element के corresponding, आपको set a में एक ऐसा element मिल जाए, जो set b के साथ image बना रहा हो, जो set b के साथ mapping बना रहा हो, तो उसको आप क्या बोलेगे, on to function बोलेगे, इसके एगर मैं example दूँ, 1, 2, 3 and 4, a, b and c, 1, 2 का image c, 3 का image b, b and 4 का देखेंगे, आप यहां पर हम क्या बात करेंगे, हमने यह कहा कि set b के हर element का set a में image होना चाहिए, तब यह आप यह function क्या होगा, on to function होगा, अगर आप note करे, set b का, मैंने a element उठाया, उसका set a में image बन रहा है, 1, b element उठाया, उसका image क्या बन रहा है, 3, c element उठाया, उसका element क्या image क्या बन रहा है, और इस b का image 3 भी बन रहा है, 4 भी बन रहा है, ठीक है, तो इसके मतलब यह आपके पास, is, function, and also a, on to function, function तो है ही है, function कैसे है, set a का हर element, set b में क्या बना रहा है, unique image बना रहा है, और आपके पास यह function है, तो इसका मतलब on to function कैसे है, और set b का हर element हमने देखा, वो set a के सब क्या बना रहा है, image बना रहा है, तो यह आपके पास on to function हो गया, next इसमें अगर हम बात करें, by objective function की, कि by objective function क्या होता है, a function, f from, a to b is called by objective function, if it is both one one and on to, by objective function कब होगा कोई भी फूंक्शन, वो उस वक्त by objective होगा, जब वो at a time, one one भी हो और one to b हो, अगर इसकी मैं example दूँ, यह मेरे पास set a है, और यह मेरे पास set b है, mapping है from set f from a to b, 1, 2, 3, a, b, and c, अब देखे one one कैसे है, सबसे पहले one one में हमने क्या पढ़ा था, कि set a के different elements के, set b में different images होना जाएं, different elements है, different images, one का image b है, two का image a है, three का image c है, different elements के different images हो गया, one one हो गया, on two की condition अभी हमने पढ़े है, कि set b के हर element का, set a में image होना जरूरी है, आप देखें, a के corresponding, आपको set b के element, a के corresponding set a के element में, one उसका image मिल रहे, और इस तरह, b का भी image मिल रहे, c का भी image मिल रहे, तो आपके पास, this is also called, is one one, and on two, which implies इसको आप बोल सकते हैं, ये function आपके पास किस तरह का है, byjective function, तो ये आपके पास क्या कहलाता है, byjective function कहलाता है, next अगर हम बात करें, into function की, into function हमारे पास क्या होता है, उसको देख लेते हैं, अगरे पास क्या है, ये आपके पास क्या है, into function, a function, f from a to b is called, into function, if and if range of f is the proper subset of b, अगर function की जो range है, वो b का क्या वो proper subset हो, proper subset का क्या मत्रा होता है, कि set b में कमजगम एक element ऐसा होना चाहिए, जो set a में contain ना करें, तब आप गहेंगे, कि जो range f है, वो set b में proper subset है, अगर ऐसा हो जाता है, कि range f b के proper subset है, तो उस function को हम कहेंगे, कि वो हमारे पास function क्या है, into function है, इसको अगर मैं नेमेटिकर लिखूँ, तो इसको मैं यूँ लिख सकता हूँ, b contain at least one element which is not in set a, b में कमजगम एक element ऐसा होना चाहिए, जो set a में बिलोंग ना करता हो, यह तो हम definition पढ़ते हैं, proper subset की, अब इसमें, into function के हम कैसे कहेंगे, into function में हम यूँ कह सकते हैं, कि b में कमजगम एक element आपके पास ऐसा हो, जो set a के साथ image ना बना रहा हो, इसके example देख लेते हैं, मेरे पास यह set a है, और यह मेरे पास set b है, इनके between mapping है, from f to a to b, one, two, three, a, b, c, and d, यू कहने, one का image two, one का image c, two का image a, and three का image b, अब देखेंगे, यह function है, सबसे पहले, a का हर element b में image बना रहा है, दूसरी बार, a का हर element b में unique image बना रहा है, secondly, into function में हमने क्या कहा, कि b में a के element ऐसा मिलना चाहिए, जो a से mapping ना बना रहा हूँ, अब b में हमारे पास a के element, a का missing आ रहा है, यह d आ रहा है, d का कोई भी a में नहीं बन रहा, तो इस function को हम कहा सकते हैं, कि यह हमारे पास किस तरह का function है, into function, यह हमारे पास into function हो गया, next time इसमें बात करें अगर, कि हमारे पास identity function क्या होता है, identity function let आपके पास कोई a set है, let a be a set, the identity function, the identity function on a is the function, identity को हम i से basically represent करवाते हैं, i from a to set itself a, where i of x is equal to x, identity function में basically क्या होता है, जो आप किसी भी set को input दें, वो आपको same output दें, तो उसको हम क्या बोलते है, identity function, let's call आपके पास f आप जैसे यह function है, आप इसको input x को put करें, 1, i of 1 आपको output क्या दे रहा है, 1, आप टू पूट करें इसमें, output क्या दे रहा है, 2, आप 3 पूट करें, तो यापको output क्या दे रहा है, तो इस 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 अपैस्ट कोई ॐ मैपिंगे फ्रॉम सैटे इस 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 पर रही आपको एक्स विधार नहीं कर दे जैसे यहां कि मैंने आपको इक्स नहीं पूड़ करते हैं तो और पूड़ आपको क्या मिलता है टू अगर अगर मैं एकोर फंक्शन लिखंगों I Arch is equal to X- Elias किया। अisters पूचा कि विल्कुल भी नहीं है। के अब इस विल्कुल भी नहींद विल्कुल भी कैसे आप इसमें ले आप इसको 1 दे कैसे को तेसको टू तो डेते हैं आपने इसको दिया थैघा तो इस कंडिशन पर आपके आ जाता है ये तमाम नमबर आह प्पास जो आप its care है और और वंजिम फोर फूरा जी क्या वंजиль को पहचान होगी जो आप सेट को इंपूर्ट दें तो आपको सेम और पूर्ट दें तो उसको आप क्या बोलते हैं आज इनटी फंक्शन नेक्स्ट इसमें अगरा में देखें अब पूजिशन और फंक्शन के बारे में विसक्स कर लें कि अब कि